हेलो मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे और स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन बच्चों के पास जवाहर नवोदय विद्यालय की तरफ से कॉल लेटर पहुंचता है उसमें क्या-क्या दे रखा होता है और उसका क्या मतलब है, और कॉल लेटर किन के पास पहुंचता है, किन बच्चों के पास नहीं पहुंचता है। इस वीडियो में मैं पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं। आपको वीडियो पूरी देखनी है बिना स्किप करे, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप करोगे तो आप नहीं जान पाओगे कि कॉल लेटर कहाँ से आता है, क्या होता है कॉल लेटर में, किन बच्चों के पास आता है, आपके पास आया या आपके पास नहीं आया तो आपके पास क्यों नहीं आया। आपके जितने भी डाउट्स हैं सब मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको अपने बारे में बताना चाहूँगा। बच्चों, मेरा नाम है विराट और स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल नवोदय की अपडेट्स विद विराट में। मैं खुद एक जवाहर नवोदय विद्यालय दसवीं का छात्र हूँ। बच्चों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कॉल लेटर होता क्या है। बच्चों, कॉल लेटर एक ऐसा फ़ोटो या फिर ऐसा एसएमएस होता है जिसमें आपका जवाहर नवोदय विद्यालय की तरफ से ये कॉल लेटर आता है और ये मतलब पेपर के रूप में होता है। बोले तो एक आ, पेपर जैसे एडमिशन के लिए आपके पास फॉर्म आता है घर पे आ, डाक द्वारा, पोस्ट द्वारा, ऐसे ही पोस्ट द्वारा यानी कि जवाहर नवोदय विद्यालय से आपके पास कॉल लेटर आएगा। उस पेपर में दस डॉक्यूमेंट्स वगैरह लिखे होंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अगर जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है तो result आने से पहले ही उन्हें बता दिया जाता है कि उनके बच्चे का सिलेक्शन हो गया है और उन्हें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ला के रखने हैं। अब आप सोचेंगे कि सर हमारे पास तो ये कॉल लेटर आया नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि अस्सी बच्चे आपके स्कूल में सेलेक्ट होंगे तो अस्सी के अस्सी बच्चों पे ये कॉल लेटर आया। बच्चों ये कॉल लेटर जो है वो दस या पंद्रह बच्चों के पास आता है बहुत से बहुत। तो आपको result तक का वेट करना है। result के बाद आपको फ़ोन करके बता दिया जाएगा कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लेके आने हैं। वरना ये जो है result से पहले ही जो बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि समिति वालों को तो पता होता है कौन बच्चे सेलेक्ट हैं, वो result, result जिस दिन आता है उससे पहले ही उन्हें पता होता है, तो वो उससे पहले ही कॉल लेटर भेजना शुरू कर देते हैं बच्चों के घर पर। तो कॉल लेटर में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं और कैसे कैसे आपको बनवाने हैं वो मैं कॉल लेटर का जो डॉक्यूमेंट्स है आपको दिखाने वाला हूँ। तो सेकंड नंबर वाली पीडीएफ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो फ़ोटो है वो आपके पास आता है नवोदय विद्यालय की तरफ से, जो बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं। result आने से पहले ये फ़ोटो जो है आ जाता है। तो आप देख सकते हैं एडमिशन डॉक्यूमेंट्स क्लास सिक्स दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस इसीलिए दे रखा है क्योंकि पिछले साल का है। पिछले साल ऐसे करके आया था बच्चों के पास, इस साल भी ऐसे ही करके आएगा। अभी आया नहीं है, कुछ बच्चों के पास आ गया है, तो मेरे पास अभी ये अवेलेबल नहीं है। तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ये जो आपके दस डॉक्यूमेंट्स हैं ये दस डॉक्यूमेंट्स जो हैं ये आपको कॉपी निकलवानी है इन डॉक्यूमेंट्स की, क्योंकि आपके पास ओरिजिनल भी होंगे, आप ओरिजिनल बनवाओगे। ओरिजिनल बनवाने के बाद जो आपको कॉपी बनवानी है इनकी, और वो कॉपी जमा करनी है आपको नवोदय विद्यालय में, क्योंकि आप अगर नवोदय विद्यालय में ये ओरिजिनल वाले जमा कर दोगे तो आपको दिक्कत पड़ेगी, आप आगे जाके उनका काम वगैरह आपको होगा बहुत। तो इसीलिए आपको इनकी कॉपी निकलवानी है। जितने भी दस डॉक्यूमेंट्स हैं, दस डॉक्यूमेंट्स की कॉपी आपको निकलवा के फिर वो कॉपी देनी है अपने स्कूल में, नवोदय में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊं तो सबसे पहले आता है आधार कार्ड। आप देख सकते हैं आधार कार्ड यहाँ पे, मतलब कि आधार कार्ड आपको किस किस का ले जाना है। देखो आपको आधार कार्ड एक तो अपना ले जाना है, जिसने एग्ज़ाम दिया है उसका, मम्मी का और पापा का, तीन आधार कार्ड आपको फ़ोटो कॉपी निकलवा देने हैं। कॉपी है बहुत ज़रूरी है आपको। आप देख सकते हो मैं कॉपी लिख रहा हूँ ताकि आपको ध्यान रहे बच्चों, कॉपी ही आपको ले जानी है, ओरिजिनल वाले नहीं ले जानी है, वरना बहुत दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। तो सेकंड नंबर पे आ रहा है हमारा बर्थ सर्टिफिकेट। ये देख सकते हैं आप, बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ पे दे रखा है। तो सेकंड नंबर पर बर्थ सर्टिफिकेट आपको अपना ले जाना है, मम्मी का पापा का कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अपना ले जाना है, ठीक है। अब आप थर्ड नंबर पे देख सकते हैं फादर्स इनकम सर्टिफिकेट, अपने पापा का आय प्रमाण पत्र आपको तैयार करवाना है। आप आपने आप अपने पापा से कहिए कि आपको अपना जो आय प्रमाण पत्र है वो बनवाना होगा ताकि नवोदय में आप जमा कर सको। और कॉपी एक और बार बता देता हूँ, सभी डॉक्यूमेंट्स की कॉपी आपको बनवानी है, ठीक है। अब फोर्थ नंबर पे आ रहा है फादर्स कास्ट सर्टिफिकेट। तो पापा का जो जाति प्रमाण पत्र है, जो आपके पापा की मतलब कि आपकी जो जाति है उसका प्रमाण पत्र अपने पापा का निकलवाना है आपको। आपके पापा के नाम से जो आपका जाति प्रमाण पत्र निकल जाएगा, आपको अपना नहीं निकलवाना है, आपके पापा का निकलवाना है, ठीक है। यहाँ लिख रहा है पाँचवें नंबर पे आते हैं father's address certificate. Father's address certificate मतलब कि पापा का जो पता वाला जो सर्टिफिकेट है वो आपको बनवाना है, एड्रेस सर्टिफिकेट, ठीक है। छठे और सातवें नंबर को आप इग्नोर करिए, इसके बारे में पूरा बताता हूँ। छठा सातवां छोड़ दीजिए आप, मैं सब इस इस दोनों को मिला के बताता हूँ। आप जिस भी स्कूल में पढ़ रहे हो, क्लास सिक्स का एग्ज़ाम देने, नवोदय का एग्ज़ाम देने से पहले आप जिस स्कूल में कक्षा तीन, चार और पाँच पढ़ी थी, उस तीन, चार, पाँच कक्षा की आपको रिपोर्ट कार्ड यानी कि मार्कशीट आपको लेके जानी है। मार्कशीट की कॉपी आपको निकलवा के वो लेके जानी है। कौन सी? क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की, ठीक है। अब एट्थ नंबर पे आते हैं। एट्थ नंबर पे यहाँ पे देख सकते हो आप, लिख रहा है स्टूडेंट कास्ट सर्टिफिकेट। ऊपर अभी दूसरे नंबर पे मैंने दिखाया तो वहाँ पे पापा का कास्ट सर्टिफिकेट था, मतलब कि पिता का जाति प्रमाण पत्र, और यहाँ पे बच्चे का जिसने एग्ज़ाम दिया है उसका जाति प्रमाण पत्र बनवाना होगा, ठीक है, कॉपी बनवानी है आपको। नाइन्थ नंबर पे आता है location of the school are you, मतलब कि जिस विद्यालय में आप पढ़ते थे नवोदय में एग्ज़ाम देने से पहले आप जिस विद्यालय में पढ़ते थे वो कौन सी जगह पर स्थित है, कौन से शहर, कौन से गांव, कस्बे में वो स्थित है, उसकी लोकेशन आपको निकलवानी है। फ़ोटो कॉपी आपको जवाहर नवोदय विद्यालय में जमा कर देनी है।
दसवें नंबर पे पहुंचते हैं। दसवां नंबर यानी कि लास्ट नंबर है सर्टिफिकेट बाय तहसीलदार। बच्चों एक सर्टिफिकेट होता है जो कि आपके पापा को पता होता है, वहाँ पे तहसीलदार के जो है सिग्नेचर्स होते हैं। तो तहसीलदार के सिग्नेचर अगर नहीं होंगे तो आपका नवोदय विद्यालय में सिलेक्शन आप भूल ही जाइए। तहसीलदार का जो सिग्नेचर है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो मैंने आपको जितने भी दस डॉक्यूमेंट्स हैं मैंने आपको बता दिए हैं बच्चों, और ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये उन्हीं बच्चों के पास आते हैं जिनका सिलेक्शन हो जाता है और result आने से कुछ दिन पहले ही आ जाते हैं। तो जिनके पास अगर कॉल लेटर आया है, मतलब कि डॉक्यूमेंट्स के दस डॉक्यूमेंट्स का जो फ़ोटो आया है, वो बच्चे सेलिब्रेशन कर सकते हैं क्योंकि उनका सिलेक्शन हो चुका है और result आने से पहले आपके पास ये एडमिशन फॉर्म आ गया, यानी एडमिशन के डॉक्यूमेंट्स आ गए, यानी कि आपका जो सिलेक्शन है वो हो गया है। तो आपका result में तो नाम आएगा ही, आपको पहले से ही सूचित कर दिया है कि आपका जो सिलेक्शन है वो हो गया है और आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार करके रखने हैं। तो बच्चों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो से पूरी जानकारी मिली होगी। ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।